नमस्कार प्यारे विद्यार्थियों, स्वागत है आपका Drishti Teaching Exams में। आज हम लोग बाल विकास एवं शिक्षा शास्त्र के ही एक अन्य महत्वपूर्ण बिंदु को लेकर बात करेंगे। ये बिंदु कक्षा में आपको व्यक्तिगत भिन्नताओं के अंतर्गत हम इसको पढ़ते हैं। जब विशिष्ट बच्चों के संदर्भ में हम लोग पढ़ रहे होते हैं, स्पेशल चिल्ड्रन के संदर्भ में हम लोग पढ़ रहे होते हैं, वहीं हम लोग पढ़ते हैं कि जो पिछड़े बच्चे होते हैं उनकी समस्याओं के संदर्भ में। जब आपके सामने पिछड़े बच्चे लिखा आता है तो पिछड़े बच्चों का सरल सा अर्थ ये है कि ऐसे बच्चे जो मानसिक स्तर पर, बौद्धिक क्षमता के आधार पर कक्षा के अन्य विद्यार्थियों से पीछे हैं। बात समझ आ रही होगी, यानी कि ऐसे विद्यार्थी जिनका बुद्धि लब्धि का स्तर अन्य विद्यार्थियों की तुलना में कम है, तो कक्षा के जो बाकी विद्यार्थी होते हैं उनको सामान्य विद्यार्थी कहा जाता है, और ऐसे विद्यार्थी जिनका बुद्धि लब्धि का स्तर कम होता है ऐसे विद्यार्थियों को पिछड़े बच्चे कहा जाता है, पिछड़े विद्यार्थी कहा जाता है। सरल सी बात समझनी ये है कि इनका सीधा संबंध ये हो जाएगा ना कि उनकी जो मानसिक क्षमता है, या हम तार्किक चिंतन की बात करें, चिंतन स्तर को लेकर समझना, इनका चिंतन स्तर निम्न होता है। तो ऐसे बच्चों की, ऐसे विद्यार्थियों की क्या समस्याएं होती हैं उनके बारे में हम समझेंगे। यदि मैं शिक्षक के दृष्टिकोण से आपको बताऊं तो पिछड़े बच्चों की जो समस्याएं होती हैं, पिछड़े बच्चों की समस्याओं का सामना शिक्षक को कक्षा में करना पड़ जाता है। यदि शिक्षक ने पहले से यह नहीं चिन्हित कर पाए हैं, या अब कक्षा में मान लीजिए सामान्य विद्यार्थी और जो मानसिक रूप से पिछड़े विद्यार्थी हैं उनके लिए एक ही शिक्षण विधियों के द्वारा या एक ही कक्षा में सामान्य विद्यार्थियों के साथ में शिक्षण कार्य हो रहा है, तो उसमें होता क्या है कि जो अधिगम की गति है, अब चूंकि ये विद्यार्थी मानसिक क्षमता के स्तर पर पीछे हैं सामान्य विद्यार्थियों से, मानसिक स्तर के आधार पर, बुद्धि लब्धि के आधार पर ये पीछे हैं, उपलब्धियों के आधार पर भी बात करेंगे तो भी ये पीछे हैं। तो ऐसे विद्यार्थियों की अधिगम की गति मंद होती है, किससे तुलना करते समय, सामान्य विद्यार्थियों से तुलना करते समय। तो ऐसे बच्चे होता क्या है, धीरे धीरे वो कक्षा में बहुत पिछड़ जाते हैं और इसका एक प्रभाव दिखाई देता है कि वो स्वयं को बाकी विद्यार्थियों से अलग कर लेते हैं। यदि मैं बहुत व्यवहारिक होकर आपसे एक बात बताऊं तो कई बार ये होता है, क्योंकि कक्षा के जो विद्यार्थी हैं, इस आयु वर्ग को यदि आप देखें ध्यान से, कक्षा एक से आठ के बीच वाला आयु वर्ग है, इस आयु वर्ग से आप उतनी परिपक्वता की उम्मीद तो कर नहीं सकते। तो इस आयु वर्ग में होता यह है कि बच्चे एक दूसरे का हास उपहास भी करते हैं। ये भी एक कारण होता है कि वो बच्चे कक्षा में समायोजन नहीं कर पाते।
वो बच्चे कक्षा में स्वयं को एडजस्ट नहीं कर पाते, वो बाकी विद्यार्थियों के साथ में अपना जो तालमेल है वो स्थापित नहीं कर पाते। तो ऐसे बच्चों की कई सारी भिन्न-भिन्न समस्याएं होती हैं। हम एक-एक समस्या को लेकर बात कर लेंगे और इसमें तीन मुख्य बातें ऐसी हैं जो हमें समझनी है। जैसे हम पहले बात करें कि स्कूल संबंधी क्या समस्याएं होती हैं। स्कूल संबंधी समस्याएं, वैसे तो हमें पहले सामाजिक स्तर पर जो समस्याएं होती हैं, सामाजिक समस्याएं जो होती हैं उनको लेकर बात करनी चाहिए, पर चूंकि आप एक शिक्षक बनने वाले हैं, आप सभी एक शिक्षक बनेंगे, तो आप भविष्य के शिक्षक हैं, तो आपको पहले इस बात पर ध्यान देना है, क्योंकि उनकी जो सामाजिक समस्याएं हैं वो परिवार से शुरू होंगी। उनके समाजीकरण की पहली इकाई कौन है? परिवार है। लेकिन हम अपनी इस परीक्षा को ध्यान में रखते हुए हम पहले बात कर लेंगे कि उनकी जो स्कूल में समस्याएं होती हैं, उनकी जो कक्षा में समस्याएं होती हैं, विद्यालय परिवेश में किन समस्याओं का सामना ऐसे विद्यार्थियों को करना पड़ता है। तो जैसे मैंने आपसे शुरू में कहा कि जो पिछड़े बच्चे होंगे, ऐसे विद्यार्थियों की, ऐसे बच्चों की क्या होगी, अधिगम की जो गति है वो मंद होगी। अधिगम की गति कैसी होगी इनकी? कम होगी। और जब हम तुलना करते हुए कह रहे हैं कि अधिगम की गति मंद होगी, इसका मतलब है कि हम कोई आधार होगा तुलना करने का, तो वो तुलना का आधार है कक्षा के सामान्य विद्यार्थी। कक्षा के ऐसे विद्यार्थी जिनका बुद्धि लब्धि के स्तर की बात की जाए, जिनकी मानसिक क्षमता, बौद्धिक क्षमता की बात की जाए, वो सामान्य है। बातें समझ आ रही होंगी। तो ऐसे विद्यार्थियों के साथ में जब शिक्षण कार्य होता है, या ऐसे विद्यार्थियों के साथ में कक्षा में पढ़ते हैं, तो इन बच्चों के सामने जिनका मानसिक स्तर या बुद्धि लब्धि कम है, इनके अधिगम की गति मंद होती है। अब ये क्या होता है, धीरे धीरे ये कक्षा में सामान्य विद्यार्थियों की तुलना में पिछड़ जाते हैं, सामान्य विद्यार्थियों से पीछे हो जाते हैं। जब ये सामान्य विद्यार्थियों से पीछे हो जाएंगे तो इनका जो शैक्षिक स्तर है, उस शैक्षिक स्तर में जो उन्नति है वो भी कम होगी। मैं अगर इसको बहुत व्यावहारिक रूप में बात कर दूं तो ऐसे बच्चों की चूंकि अधिगम की गति मंद है, इनके सीखने की गति कम है, तो ये चीजों को देर से सीखेंगे। जब चीजों को देर से सीखेंगे तो उसके परिणाम भी इनको देर से प्राप्त होंगे, यानी कि इसका सीधा संबंध हो जाएगा इनकी कक्षा उन्नति से। क्या होता है, इनकी कक्षा उन्नति भी देर से होती है। ये एक कक्षा को, एक क्लास को पास करने में सामान्य विद्यार्थियों की तुलना में अधिक समय लेंगे। जब अधिक समय लेंगे तो आप सोचिए कि ये आयु इनकी निरंतर बढ़ती जा रही है, लेकिन जो शैक्षिक प्रगति है, जो शैक्षिक उन्नति है, वो कम है। अर्थात ये अधिक आयु में कम स्तर की कक्षा में होंगे।
कोई मिल गया फिल्म देखी होगी आपने, उसमें जो रोहित है उसको एक यही स्तर मान लीजिए कि अपनी आयु के अनुपात में उसका मानसिक विकास नहीं हुआ है। आयु के अनुपात में जो मानसिक विकास होना चाहिए था वो मानसिक विकास नहीं हुआ। वो मानसिक क्षमताएं जो आयु के अनुपात में विकसित होनी चाहिए थी उनका विकास उतना नहीं हुआ। तो ये क्या करेंगे कि ये कक्षा उन्नति, कक्षा को पास करने में अधिक समय लेंगे। इसका मतलब हुआ कि इनकी जो शिक्षा है उस शिक्षा में अनियमितता आएगी, शिक्षा में अनियमितता आएगी। जब शिक्षा में अनियमितता आएगी तो शिक्षक को कक्षा में इनका समायोजन करना बेहद चुनौतीपूर्ण हो जाता है, या शिक्षक को कक्षा में इनका समायोजन कर पाना बेहद मुश्किल हो जाता है। तो आप क्या कह सकते हैं कि कक्षा में समायोजन मुश्किल, कक्षा में ऐसे विद्यार्थियों का जो समायोजन है वो शिक्षक के लिए करना जटिल हो जाता है, चुनौतीपूर्ण हो जाता है। तो ये तो हो गई कि एक स्कूल के स्तर पर, विद्यालय के स्तर पर, कक्षा के स्तर पर जो पिछड़े बच्चे हैं, जिनकी बुद्धि लब्धि का स्तर कम है, जिनकी मानसिक क्षमताएं कम है, उनके साथ में स्कूल के स्तर पर क्या समस्याएं आती हैं। इसके बाद बात करते हैं सामाजिक स्तर पर। इसके बाद यदि ऐसे बच्चों की जो सामाजिक समस्याएं हैं उनको लेकर हम समझें तो दूसरा बिंदु आप क्या कहेंगे, सामाजिक समस्याएं। दूसरा बिंदु, दूसरी समस्या इनकी क्या है, सामाजिक है। यानी कि ये बच्चे, जब हमने कहा कि मानसिक स्तर पर ये पिछड़ जाते हैं, अब कारण कोई भी रहा हो, हम अभी कारणों की बात नहीं कर रहे हैं कि एक बच्चे के मानसिक विकास उसकी आयु के अनुपात में ना होने का कारण क्या है। कारण आनुवंशिक भी कई बार हो सकता है, कई मामलों में आनुवंशिक कारण हो सकते हैं और वातावरणीय कारण भी होते हैं। तो अभी हम कारण की बात नहीं कर रहे, अभी हम केवल इतनी बात कर रहे हैं कि जो बच्चे मानसिक स्तर पर पिछड़े हैं, बौद्धिक क्षमता के स्तर पर अन्य बच्चों से पिछड़े हैं। अब क्या होगा कि ऐसे बच्चों में कई बार क्या होता है, समाज के स्तर पर हम देखते हैं, जैसे आपने सुना होगा कि कई बार किसी का हम उपहास करते हुए कह देते हैं तेरा साबुन स्लो है क्या, सुना होगा आपने। क्यों? यानी कि ऐसे बच्चे, हमने उसको ये बात, उसको एहसास कराया कि तुम्हारा जो बुद्धि लब्धि का स्तर है वो हमसे कम है। तो इनमें, ऐसे बच्चों में एक आत्महीनता की भावना आ जाती है, क्योंकि जो समाजीकरण की प्रक्रिया है वो समाजीकरण की प्रक्रिया निरंतर चल रही है और समाज से बालक गुण और अवगुण दोनों ग्रहण करता है। समाज से सदैव सकारात्मक चीजें ही ग्रहण होंगी ऐसा नहीं है, नकारात्मक चीजें भी तो बालक समाज से ग्रहण करता है। कौन माता पिता अपने बच्चे को अपशब्दों का प्रयोग सिखाते होंगे? कौन माता पिता अपनी संतान को मद्यपान का सेवन करना सिखाते होंगे या नशीली पदार्थों का सेवन करना सिखाते होंगे? लेकिन फिर भी समाज में उदाहरण देखने को मिलते हैं ना। कौन माता पिता अपने बच्चे को चोरी करना सिखाते हैं? नहीं, लेकिन समाजीकरण की प्रक्रिया से उनका जो वातावरण है अपने समाज से वो सब सीख लेते हैं। इसका मतलब क्या हुआ? हम समाज से सकारात्मक चीजों के साथ साथ नकारात्मक चीजें भी ग्रहण करते हैं। समाजीकरण की प्रक्रिया एक बालक को सकारात्मक चीजों के साथ साथ, सकारात्मक गुणों के साथ साथ नकारात्मक गुण भी देती है। तो इसी समाजीकरण की प्रक्रिया से इन बच्चों में क्या होता है, एक हीनता का भाव आ जाता है, आत्महीनता का भाव आ जाता है। और इसी आत्महीनता के भाव के कारण वो स्वयं को समाज से दूर करने लगते हैं, वो अपने आप को समाज से अलग करने लगते हैं, यहां तक कि वो अपने आप को समाज से अलग करने लगते हैं और समाज के साथ में अपना समायोजन स्थापित नहीं कर पाते। जब समाज के साथ में उनका समायोजन नहीं होगा, इसका मतलब है कि वो अपनी समाज से दूरी बना लेंगे, सामाजिक दूरी बन जाएगी। और आप ये सोचिए कि जब सामाजिक दूरी बन जाएगी, इसका मतलब है कि ऐसे बच्चों के मित्र अधिक होंगे कि कम होंगे? ऐसे बच्चों के मित्र अधिक होंगे या मित्र कम होंगे? तो इनके मित्र भी कम होंगे, यानी कि विचारों का आदान प्रदान करने के अवसर इनके पास सीमित होंगे। इसीलिए कई बार क्या होता है कि ऐसे बच्चे समाज के विरुद्ध जाकर गतिविधियां करते हैं, समाज के विरुद्ध जाकर कार्य करते हैं। अक्सर आप जो पढ़ते होंगे या कुछ डॉक्यूमेंट्रीज देखते होंगे तो अक्सर ऐसा होता है कि जो अपराधियों की पृष्ठभूमि है, उस अपराधियों की पृष्ठभूमि से उनका पिछड़ापन जुड़ा होता है। और इस पिछड़ेपन में आप जाएंगे तो यह वही सारी चीजें आएंगी कि समाज के साथ में समायोजन स्थापित नहीं कर पाए, समाज से दूरी बना ली, समाज से अलग हो गए, मित्र कम थे, विचारों का आदान प्रदान करने वाले कम थे। तो क्या हुआ कि अब समाज के विरुद्ध कार्य करना शुरू कर दिया। जो सामाजिक मूल्य हैं, सामाजिक मानक हैं, जो समाज के जो प्रोटोकॉल्स हैं, नियम हैं, उनके विरुद्ध जाकर आचरण करना शुरू कर दिया। जो समाज ने तय कर रखे हैं आचरण, उन आचरणों के विरुद्ध जाकर ये स्वयं को संतुष्ट करते हैं। तो अध्यापक आप बनेंगे तो एक अध्यापक का क्या कर्तव्य हो जाता है? अध्यापक का एक कर्तव्य है कि ऐसे बच्चे को उस स्थिति में ना पहुंचने दे। ऐसे बच्चे को उस स्थिति में पहुंचने से पहले एक अध्यापक उसे समाज के अनुरूप बनाने का प्रयास कर सकता है। तो शिक्षक का यहाँ बहुत, हम ये कहें कि एक बहुत महत्वपूर्ण कर्तव्य हो जाता है, शिक्षक की महत्वपूर्ण भूमिका हो जाती है। शिक्षक को अपनी कक्षा में उपस्थित विद्यार्थियों में से भली भांति इस बात का पता चल जाएगा कि कौन सा बालक बुद्धि लब्धि के स्तर पर अन्य बालकों से पीछे है।
बात समझ आ गई होगी। तो दूसरी समस्या इनकी क्या हो सकती है जो समाज के स्तर पर है, अर्थात हम कहेंगे सामाजिक समस्या। तीसरी एक समस्या हम इनकी कहेंगे इमोशन के स्तर पर, हम कहेंगे संवेगात्मक समस्याएं। संवेगात्मक समस्याएं अर्थात इमोशनल प्रॉब्लम्स। अब आप सोचिए कि एक बालक में क्योंकि जन्म से ही उसके पास जो क्षमताएं थी वो बाकी बालकों की तुलना में कम थी, बाकी विद्यार्थियों की तुलना में कम थी। समाजीकरण की इस प्रक्रिया ने उस बालक में जहां उसके अंदर आत्मश्रेष्ठता की भावना का प्रसार होना चाहिए था, ऐसे बालक में आत्महीनता की भावना का प्रसार हुआ। इस आत्महीनता की भावना के कारण ही संवेगात्मक समस्याएं आती हैं, इमोशनल प्रॉब्लम्स आती हैं, क्योंकि ये बालक एक तो शैक्षिक धरातल पर असफल है, शैक्षिक धरातल पर निरंतर असफलता उन्हें देखने को मिल रही है, और जब शैक्षिक धरातल पर निरंतर असफलता है, संबंधों के स्तर पर निरंतर असफलता है, समाज के स्तर पर निरंतर असफलता मिल रही है, समाज के साथ उसके दोस्त नहीं बन रहे, तो होता क्या है कि इससे एक उनमें स्थायी निराशा का भाव उत्पन्न होता है, वो निराश रहने लगते हैं। और यदि यह स्थिति लंबे समय तक बनी रहती है, यदि यह निराशा की स्थिति लंबे समय तक बनी रहती है, तो ऐसे बच्चों में संवेगात्मक असंतुलन आ जाता है। और ये संवेग, जब हम कहें कि संवेग ऐसे हैं जो अब स्थिर नहीं, अस्थिर है, और अस्थिर सकारात्मक सेंस में नहीं, सकारात्मक अर्थों में नहीं, नकारात्मक अर्थों में। संवेगात्मक अस्थिरता आयु के कारण भी होती है, अवस्था के कारण भी होती है, लेकिन यहां हम कह रहे हैं संवेगात्मक असंतुलन उस निराशा के भाव के कारण। वो निराशा का भाव क्यों जन्मा? क्योंकि समाजीकरण की प्रक्रिया ने उनके अंदर आत्महीनता की भावना का प्रसार किया। उस आत्महीनता की भावना से वो समाज से दूर होते गए, कक्षा में बाकी विद्यार्थियों के साथ में समायोजन नहीं स्थापित कर पा रहे, शैक्षिक धरातल पर निरंतर असफलता मिल रही है, तो एक निराशा का भाव उनमें उत्पन्न होता है। और यदि ये निराशा का भाव लंबे समय तक ऐसे बच्चों में बना रहता है तो वो क्या होता है कि संवेगात्मक असंतुलन उनमें आ जाता है। और यही बच्चे हम कई बार ये देखते हैं कि बाल अपराधी के रूप में सामने आते हैं, क्योंकि एक बिंदु यहाँ आ जाता है, फिर स्वयं को संतुष्ट रखने के लिए, स्वयं को प्रदर्शित करने के लिए ये बच्चे समाज के विरुद्ध जाकर कार्य करते हैं। जो समाज के मानक हैं उन मानकों के विरुद्ध आचरण करना शुरू कर देते हैं। तो एक शिक्षक का क्या कर्तव्य होना चाहिए? एक शिक्षक के लिए चाहिए कि शिक्षक ऐसे बच्चों का कक्षा में समायोजन स्थापित कराए, बाकी विद्यार्थियों को उनके साथ घुलने मिलने का अवसर दे।
विद्यार्थी यदि वो देखे कि कक्षा में किसी भी प्रकार का कोई भेदभाव है तो विद्यार्थियों को समझाए। ऐसे बालक के माता पिता से शिक्षक को मिलना चाहिए और बालक को अधिक से अधिक तनाव मुक्त रखे कि माता पिता उस पर नाहक ही दबाव ना बनाए। जैसा वो है, जो उसका सत्व है, उसी सत्व के साथ माता पिता भी उसे स्वीकार करें। बात समझ आ गई होगी यहाँ तक की। तो ये पिछड़े बच्चों की समस्याओं के बारे में हमने बात की, प्रयास किया कि एक पृष्ठभूमि का निर्माण हो जाए, सामान्य समझबूझ आपको आ जाए। ठीक है, तो आज के लिए इतना ही रखते हैं, मिलते हैं आपसे किसी अगली क्लास में किसी अगले बिंदु के साथ। Till then bye bye, have a nice day.